लोकसभा चुनाव का कारवां जैसे आगे बढ़ रहा है, सियासी सरगर्मी तेज है। गांधी परिवार के गढ़ में आज गृहमंत्री अमित शाह ने हुंकार भरी और राहुल गांधी से उन्होंने पांच सवाल किए। अमित शाह ने पूछा कि राहुल गांधी बताएं कि ट्रिपल तलाक वापस लाएंगे क्या, मुस्लिम पर्सनल लॉ की जगह you see सी होना चाहिए या नहीं, सर्जिकल स्ट्राइक का समर्थन करते हैं या नहीं, राम मंदिर में आप दर्शन करने क्यों नहीं गए और धारा तीन सौ सत्तर हटाने का आप समर्थन करते हो या नहीं। और अमित शाह ने कहा कि इन पांचों सवालों का जवाब राहुल गांधी raebareli की जनता को जरूर दें।
राहुल बाबा raebareli की जनता को बताए कि धारा तीन सौ सत्तर हटाने का आप समर्थन करते हो या नहीं करते हो। ये पांचों चीजों का जवाब राहुल बाबा ने देना चाहिए, बाद में raebareli के लोगों के वोट मांगने चाहिए।
साथ ही अमित शाह ने आरोप लगाया कि सोनिया गांधी सांसद निधि का ज्यादातर पैसा खास वोट बैंक पर खर्च कर रही थी।
आप उनकी वोट बैंक नहीं, सत्तर प्रतिशत से ज्यादा सांसद राशि माइनॉरिटी में खर्च करने का काम सोनिया गांधी जी ने किया है। भाई।
raebareli में पांचवें चरण के तहत बीस मई को मतदान होगा, जहां राहुल गांधी के मुकाबले बीजेपी ने दिनेश प्रताप सिंह को चुनावी मैदान में उतारा है। वहीं अमित शाह के आरोपों पर प्रियंका गांधी ने जोरदार पलटवार किया और raebareli में कांग्रेस के किए कामों की पूरी फहरिस्त गिना दी।
मोटर ड्राइविंग स्कूल स्कूल की शुरुआत की, इन्होंने बंद की। स्पाइस पार्क की शुरुआत हमने की, इन्होंने बंद किया। इंजीनियरिंग कॉलेज एम्स हमने शुरू किया, इन्होंने बंद किया। कोविड के समय तीन करोड़ की एम पी एल ए डी से मदद, आठ flyover, railway washing line, modification of railway stations, दस railway underpass, road construction by Central Road Fund, Raebareli to Dalmau.
Sonia Gandhi के गढ़ अमेठी में यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने हुंकार भरी। सीएम योगी ने दो हज़ार उन्नीस में मिली राहुल गांधी की करारी हार का जिक्र किया और बिना नाम लिए गांधी परिवार पर निशाना साधा।
चूंकि पिछले लोकसभा चुनाव में अमेठी से राहुल गांधी को स्मृति ईरानी ने हरा दिया था और इसी हार के बाद राहुल गांधी की साख को काफी नुकसान पहुंचा था और यूपी की राजनीति में उनका दबदबा भी काफी कम हो गया था। इसलिए जब योगी आदित्यनाथ स्मृति ईरानी के समर्थन में यहां चुनाव प्रचार करने पहुंचे तो उन्होंने गांधी परिवार के पुराने जख्मों को कुरेदा।
बहनों और भाइयों, आपने दो हज़ार उन्नीस में एक क्रांतिकारी निर्णय लिया और उस निर्णय की धमक न केवल लखनऊ में थी बल्कि दिल्ली में भी सुनाई दे रही थी।
सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि जनता मोदी जी को प्रधानमंत्री के रूप में फिर देखना चाहती है, लेकिन दो लोग नहीं चाहते कि मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बने।
एक रामद्रोही है और एक पाकिस्तान है।
यही तो विरोध कर रहे हैं। पाकिस्तान को भी अच्छा नहीं लग रहा है।
सी एम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि इंडिया गठबंधन वाले दो सौ तिहत्तर सीटें जीतकर पूर्ण बहुमत से सरकार बनाने के ख्वाब देख रहे हैं, जबकि कांग्रेस के पास इतने उम्मीदवार भी नहीं हैं।
दरअसल पिछले लोकसभा चुनाव में बीजेपी उम्मीदवार स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी को अमेठी में करीब पचपन हजार वोटों से हरा दिया था। पांच साल बाद दो हज़ार चौबीस में एक बार फिर बीजेपी ने स्मृति ईरानी को अपना उम्मीदवार बनाया है।
लेकिन स्मृति ईरानी के सामने इस बार कांग्रेस प्रत्याशी के रूप में राहुल गांधी नहीं बल्कि किशोरी लाल शर्मा हैं। किशोरी लाल शर्मा सोनिया गांधी के प्रतिनिधि रहे हैं और अब अमेठी सीट से स्मृति ईरानी के खिलाफ ताल ठोंक रहे हैं। सियासी जानकारों का मानना है कि अमेठी में पिछली बार के मुकाबले फाइट काफी कम है। हालांकि स्मृति ईरानी चुनाव प्रचार में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही। सी एम योगी आदित्यनाथ उनके समर्थन में जब रैली करने पहुंचे तो स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी को भगौड़ा बताकर निशाना साधा।
कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष उनके शहजादों को अमेठी की जनता ने धूल चटाई और लोकतंत्र को ये संदेश दिया कि अगर सांसद पंद्रह साल लापता रहा तो उसका क्या, पूरे खानदान का बोरिया बिस्तर बांधने की ताकत गरीब नागरिक में है।
स्मृति ईरानी ने दावा किया कि इस बार भी अमेठी में कमल खिलेगा और मैदान छोड़कर भागने वालों पर जनता भरोसा नहीं करेगी।
कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने दो पूर्व जजों को खुली बहस की चुनौती को स्वीकार कर लिया है। सोशल मीडिया में राहुल ने इसकी जानकारी देते हुए इस प्रस्ताव को राष्ट्रहित में बताया। साथ ही पीएम मोदी को भी इस बहस में शामिल होने को कहा। राहुल गांधी ने कहा कि पार्टी अध्यक्ष खड़गे से उनकी बात हुई, जिसमें स्वस्थ लोकतंत्र के लिए दो पूर्व जजों और एक प्रतिष्ठित नागरिक के लोकसभा चुनाव पर सार्वजनिक बहस को वो स्वीकार करते हैं। राहुल गांधी ने लिखा कि स्वस्थ लोकतंत्र के लिए प्रमुख दलों का एक मंच से अपना विजन देश के समक्ष रखना एक सकारात्मक पहल होगी। कांग्रेस इस पहल का स्वागत करती है और चर्चा का निमंत्रण स्वीकार करती है। देश प्रधानमंत्री जी से भी इस संवाद में हिस्सा लेने की अपेक्षा करता है। जजों के नाम लिखी इस पोस्ट में राहुल ने अपने हस्ताक्षर किए और लेटर को भी पोस्ट किया। वहीं राहुल ने तंज कसा कि पीएम उनसे बहस को तैयार नहीं होंगे।
हंड्रेड परसेंट किसी से भी डिबेट करने को तैयार हूं, प्रधानमंत्री से। हेलो। मगर मगर मैं मैं प्रधानमंत्री को जानता हूं, प्रधानमंत्री मुझसे डिबेट नहीं करेंगे।
इससे पहले पूर्व जज मदन बी लोकुर, अजीत पी शाह और एन राम ने पीएम को पत्र लिखकर चुनावी मुद्दों पर बहस के लिए एक मंच पर आमंत्रित किया था। बीजेपी ने राहुल गांधी के बहस में हिस्सा लेने और प्रधानमंत्री को उसमें शामिल होने के बयान पर पलटवार किया। बीजेपी नेताओं ने राहुल गांधी की समझ पर सवाल उठाए और पूछा कि वो किस हैसियत से पीएम से बहस करेंगे।
क्योंकि वो सिर्फ एक सांसद हैं और कुछ नहीं। बीजेपी नेता सुधांशु त्रिवेदी ने दावा किया कि राहुल गांधी को किसी भी बात की समझ नहीं है, ऐसे में वो क्या बहस करेंगे।
आज मैं पूछना चाहता हूं, राहुल गांधी जी किस हैसियत से पूछ रहे हैं? कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, नेता प्रतिपक्ष हैं, या इंडी गठबंधन के चेयरमैन हैं? आप हैं क्या भाई? एक सांसद हैं।
केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने दावा किया कि राहुल उनकी पार्टी के एक कार्यकर्ता से भी बहस के लायक नहीं है।
राहुल गांधी बोल रहे हैं कि मुझसे मोदी डिबेट कर ले। क्या डिबेट करें? जिसको भारत का ज्योग्राफी भूगोल नहीं मालूम, वो क्या बहस करेंगे? उनको तो भारतीय जनता पार्टी के किसी साधारण कार्यकर्ता से अगर वो बहस कर लें और जीत जाएं तो मैं चुनौती देता हूं, अगर उससे नहीं तो मुझसे कर लें।
गिरिराज ने चुनौती दी कि अगर उनमें हिम्मत है तो वो उनसे बहस करके दिखाएं।
Zee News.